Friend, how are you? So I am fine. मैं आप लोगों को पिछला लेक्चर में बताया था, हर एक यूनिट का सर्वे का इंट्रो कराया था। सो डियर फ्रेंड, आप लोग अच्छे से गेन कर लिए थे किस किस यूनिट से कितना मार्क्स पूछेगा आएगा और किस किस यूनिट में क्या पढ़ना है। सो आप लोग फर्स्ट यूनिट में यह भी स्टडी कर रहे थे कि फर्स्ट यूनिट का चैप्टर है टाइप्स ऑफ सर्वे, जिससे सिक्स मार्क्स गेन किया जाता है। टाइप्स ऑफ सर्वे इस यूनिट में और इस वीडियो में आज आप लोगों को बताऊंगा कि सर्वेइंग क्या है, types of survey, how different types of survey. मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में यह स्टडी कराऊंगा। फर्स्ट टॉपिक है सर्वेइंग, यानी हम different sorry definition of surveying का स्टडी करेंगे। देखिए डिफिनेशन ऑफ सर्वे क्या कहता है। सपोज आप एक सर्वेयर हैं, आप फील्ड में सर्वे गए करने, तो आप लोग एक पॉइंट को, पोजीशन को कंसीडर करेंगे। उस पॉइंट और पोजीशन को आप कंसीडर करेंगे। उस पॉइंट और पोजीशन को कंसीडर करने के बाद आप उस पॉइंट से सर्वे स्टार्ट किए। मान लीजिए सरफेस के एबव करना है आपको सर्वे या बिलो करना है सर्वे। आप मान लीजिए सर्वे कर लिए, तो आप लोगों को सर्वे करने के बाद आप लोग फाइनली जाएंगे जी गवर्नमेंट के पास, उसको शो तो कराइएगा। तो शो कराइएगा आप लोग किस के माध्यम से आप सर्वे किए। अंत में फाइनली <clears throat> एक सूटेबल स्केल की मदद से आप सीट पर उसको शो करिएगा। सीट पे शो करिएगा, वह जो सीट होगा वह मैप कहलाएगा या प्लेन कहलाएगा। वह मैप या प्लेन कहलाएगा, तब आपका जाके फाइनली सर्वे कंप्लीट होगा। आइए डिफिनेशन की ओर जानते हैं। बोलता है कि सर्वेइंग इज द आर्ट या टेक्निक। सर्वे एक आर्ट है या टेक्निक है जो डिटरमाइन करता है, जो कंसीडर करता है रिलेटिव पोजीशन, यानी जिस पोजीशन से आप स्टार्ट किए सर्वे करना और जिस पोजीशन से आप एंड किए सर्वे को, उस पॉइंट को कंसीडर करना, यानी एबव या अर्थ या बिलो अर्थ होगा। इसका मतलब यह हुआ कि आप उसको शो करेगा प्लेन या सीट पे, वह कहलाएगा प्लेन या सीट पे शो करिएगा तो वह कहलाएगा मैप या प्लेन। सो फाइनली आप लोगों को सर्वे हो गया। यही सर्वे आर्ट या टेक्निक है जो डिटरमाइन करता है रिलेटिव पोजीशन और पॉइंट को। सो अगेन टॉपिक है आप लोगों को object of surveying. Object of surveying, again topic object of surveying.
ऑब्जेक्ट ऑफ सर्वेइंग कहने का मतलब आप लोगों के पास कोई ऑब्जेक्ट है, उसका सर्वे करना है, तो आप लोग कैसे सर्वे करेंगे। तो ऑब्जेक्ट ऑफ सर्वे यानी सर्वे ऑब्जेक्ट का करने का मेन पर्पस और एम होता है कि उसको प्रिपेयर मैप पर, यानी उस ऑब्जेक्ट को मैप पर शो करना। सपोज आप एक कंट्री में रहते हैं, कंट्री का सर्वे करना है, तो क्या आप कंट्री के जितने अंदर फॉरेस्ट होंगे, हिल होंगे, रिवर होंगे, आप लोग उसे कैसे शो करिएगा? तो आप लोग उसे एक सूटेबल स्केल लीजिएगा, उस स्केल के मदद से आप उस मैप या सीट पर शो करिएगा, तब जाके आपका कंट्री का सर्वे होगा। वही डिफिनेशन कहता है कि the purpose of aim of the surveying is to prepare the map, यानी मैप को तैयार करना जो में रिलेटिव पोजीशन को शो करेगा ऑब्जेक्ट ऑफ सरफेस का। जैसे कंट्री हो गया, कंट्री के अंदर जितने फॉरेस्ट, डैम, कैनाल ये सब आते हैं, railway, irrigation canal, ETC, reservoir, valley जितने आते हैं उसको शो करना, वही कहलाता है object of surveying. So again topic है आप लोगों के लिए। अब चलते हैं कि टाइप्स ऑफ सर्वे। देखिए डियर स्टूडेंट, मेनली जो टाइप्स ऑफ सर्वे डिवाइड किया गया है वह दो प्रकार के होते हैं। मेनली जो सर्वे टाइप्स है वह दो प्रकार के होते हैं, कोई कोई बुक में तीन प्रकार के भी देता है। सो आप लोग हड़बड़ाए नहीं, क्योंकि मेनली जो सर्वे का टाइप्स है वह दो प्रकार के ही होता है। पहला प्राइमरी सर्वे और दूसरा सेकेंडरी सर्वे। पहला जो होता है वह प्राइमरी सर्वे और दूसरा होता है वह सेकेंडरी सर्वे। दूसरा जो होता है वह सेकेंडरी सर्वे होता है। पहला प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। अब प्राइमरी हम आगे जानेंगे कि प्राइमरी सर्वे का डिफिनेशन क्या है, सेकेंडरी सर्वे का डिफिनेशन क्या है, हम ये भी जानेंगे। आप लोग हड़बड़ाए नहीं, वीडियो को पूरा देखिए बिना स्किप किए हुए। आप लोगों को समझ में आए कमेंट कीजिए, नहीं भी आए कमेंट कीजिए कि नहीं आया सर, मैं फिर से समझाऊंगा। आप लोगों को लिए diploma with sonu हमेशा तैयार है, ठीक है। अब बोलता है कि प्राइमरी सर्वे को भी डिवाइड किया गया है और सेकेंडरी सर्वे को भी डिवाइड किया गया है। तो प्राइमरी सर्वे को दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, प्लेन सर्वे और जियोडेटिक सर्वे, ठीक है। Primary survey, how many types of primary survey? There are two types of primary survey. First types of primary survey is primary plane surveying and दूसरा types of primary survey geodetic surveying. So आगे हम प्लेन सर्वे का डिफिनेशन भी जानेंगे और जियोडेटिक सर्वे का भी डिफिनेशन जानेंगे। उसी तरह से सेकेंडरी सर्वे को भी डिवाइड किया गया है। सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया है। यहाँ आगे आप लोगों को मैं बताऊंगा कि टाइप्स ऑफ सेकेंडरी सर्वे कितने होते हैं।
सो डियर स्टूडेंट आगे चलते हैं। देखिए आगे मैं बताया कि प्लेन सर्वेइंग को डिफिनेशन करूंगा, सो प्लेन सर्वेइंग आ गया, ठीक है। देखिए प्लेन सर्वे क्या है, अब इसका डिफिनेशन बताता हूँ। तो देखिए जब भी प्लेन सर्वे है, कहने का मतलब कोई ऐसा सरफेस जो एकदम प्लेन है, बिना रफ, बिना रफ के एकदम प्लेन है, उसका सर्वे करना है, वही प्लेन सर्वे कहलाएगा। देखिए प्लेन सर्वे है कि the survey in which the curvature of earth is not taken. देखिए कर्वेचर ऑफ अर्थ यानी प्लेन सर्वे में जो कर्वेचर ऑफ अर्थ होता है उसको हम नहीं कंसीडर करते हैं। कर्वेचर ऑफ अर्थ कहने का मतलब जो सरफेस है, पृथ्वी है, उसका कर्वेचर, कर्वेचर मतलब आर्क, इसमें आर्क ऑफ कर्वेचर को कंसीडर नहीं किया जाता है प्लेन सर्वेइंग में। और प्लेन सर्वे जब भी होता है स्मॉल एरिया के लिए होता है, यानी लेस देन अढ़ाई सौ किलोमीटर, 215 किलोमीटर स्क्वायर एरिया के लिए ही प्लेन सर्वे को यूज किया जाता है। इसलिए यह जो प्लेन सर्वे है वह एक्यूरेसी नहीं देता है, प्लेन सर्वे जो है वह एक्यूरेसी नहीं देता है। अकॉर्डिंग टू डिफिनेशन चलते हैं, बोलता है कि the survey in which the curvature of earth is not taken consideration. Plane surveying में हम कर्वेचर ऑफ अर्थ को कंसीडर नहीं करते हैं और यह स्मॉल एरिया में डन होता है, यानी इसका जो अर्थ का सरफेस होगा वह लेस देन अढ़ाई सौ किलोमीटर रहना चाहिए। इससे हम ज़्यादा में सर्वे नहीं कर सकते हैं प्लेन सर्वेइंग में। सो डियर स्टूडेंट आप लोगों को समझ में आ चुका होगा डिफिनेशन ऑफ सर्वे, उसके बाद ऑब्जेक्ट ऑफ सर्वे, फिर types of survey. Types of survey दो तरह के, primary survey, secondary survey. Primary survey दो तरह के, कौन कौन, जियोडेटिक सर्वे, प्लेन सर्वे। आइए आगे जानते हैं अब जियोडेटिक सर्वे क्या है। तो प्लेन सर्वे के जस्ट अपोजिट जियोडेटिक सर्वेइंग है। देखिए जियोडेटिक सर्वे में क्या है, हम प्लेन सर्वे में प्लेन सर्वे में डिग्री ऑफ कर्वेचर अर्थ का कंसीडर नहीं करते थे, लेकिन जियोडेटिक सर्वे में हम डिग्री ऑफ कर्वेचर अर्थ का कंसीडर करेंगे, यानी कर अर्थ का रेडिया इसमें है, रेडियस हम इसमें कर, कंसीडर करेंगे। प्लेन सर्वे में क्या था, अढ़ाई सौ से लेस किलोमीटर स्क्वायर से हम एरिया को डन करते थे, सर्वे करते थे, लेकिन जियोडेटिक सर्वे में अढ़ाई सौ ग्रेटर होगा किलोमीटर स्क्वायर होगा। आप लोग एक बात बोलिए, क्या अगर डिफरेंट बिटवीन पूछ दिया आप लोगों से एग्जाम में plane survey and geodetic survey, तो क्या आप लोग डिफरेंट नहीं बता सकते हैं? डिफरेंट पहला हो जाएगा कि उसमें प्लेन सर्वे में लेस देन अढ़ाई सौ किलोमीटर स्क्वायर एरिया कंसीडर किया जाता है और जियोडेटिक सर्वे में ग्रेटर देन अढ़ाई सौ किलोमीटर एरिया कंसीडर किया जाता है। प्लेन सर्वे में degree of curvature not consideration किया जाता है और जियोडेटिक सर्वे में डिग्री ऑफ कर्वेचर को कंसिडरेशन किया जाता है।
प्लेन सर्वे को ट्रिग्नोमेट्री सर्वे के नाम से नहीं जानते हैं और जियोडेटिक सर्वे को ट्रिग्नोमेट्री सर्वे के नाम से जानते हैं। So dear student, so dear student, हम जियोडेटिक सर्वे को एक और नाम से जानते हैं, ट्रिग्नोमेट्री सर्वे। हम जियोडेटिक सर्वे को एक और नाम से जानते हैं, ट्रिग्नोमेट्री सर्वे के नाम से जानते हैं। देखिए जियोडेटिक सर्वे को डेफिनेशन के अनुसार हम चलते हैं। बोलता है definition, the surveying in which the curvature of earth, यानी जियोडेटिक सर्वे में हम कर्वेचर ऑफ अर्थ को कंसीडर करते हैं। जियोडेटिक सर्वे में हम डिग्री ऑफ अर्थ को यानी कर्वेचर ऑफ अर्थ को इसमें कंसीडर करते हैं, लेते हैं, is known as geodetic survey. इसी को हम जियोडेटिक सर्वे के नाम से भी जानते हैं और जियोडेटिक सर्वे को एक और नाम से जानते हैं, वह नाम होता है ट्रिग्नोमेट्री सर्वे। वह नाम होता है ट्रिग्नोमेट्री सर्वे। वह नाम है ट्रिग्नोमेट्री सर्वे। वह नाम है, एक और नाम से जानते हैं, वह है ट्रिग्नोमेट्री सर्वे के नाम से जाना जाता है, ठीक है। और इसमें जो एरिया हम कैरी करते हैं, यानी इसमें जो एरिया कंसीडर करते हैं, लेते हैं, वह ग्रेटर देन अढ़ाई सौ किलोमीटर स्क्वायर एरिया लिया जाता है। ग्रेटर देन अढ़ाई सौ किलोमीटर स्क्वायर एरिया को इसमें लिया जाता है। Where degree of accuracy is great. हम ये भी बताए थे प्लेन सर्वे में डिग्री ऑफ एक्यूरेसी जो होता है वह मतलब एक्यूरेसी नहीं देता है, यानी जो प्लेन सर्वेइंग है वह एक्यूरेसी को नहीं देता है, लेकिन यहाँ जो है जियोडेटिक सर्वेइंग वह एक्यूरेसी को देता है, यानी लार्ज एक्यूरेसी को देता है। आप लोगों को मैं फिर से रिपीट करता हूँ, रिपीट मैं आप लोगों को बताया सर्वेइंग का डेफिनेशन, फिर ऑब्जेक्ट ऑफ सर्वेइंग का डेफिनेशन, फिर टाइप्स ऑफ सर्वे, फिर टाइप्स ऑफ सर्वे में बताएँ primary survey, secondary survey. Primary survey का दो types, plane surveying, geodetic surveying. आप लोगों को मैं प्लेन सर्वेइंग का डेफिनेशन बताया, जियोडेटिक सर्वेइंग का डेफिनेशन बताया। आगे मैं चलता हूँ कि अब सेकेंडरी यानी सेकेंडरी सर्वे का टाइप्स मैं बताता हूँ। सेकेंडरी सर्वे का टाइप्स है डिवाइड किया गया, यानी सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया कर सकते हैं according to base of instrument, यानी बेस ऑफ इंस्ट्रूमेंट के आधार पर सेकेंडरी सर्वे को बांटा गया है। आगे मैं चलूँ बताऊंगा कि अब बेस ऑफ इंस्ट्रूमेंट के आधार पर जो सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया है वो उसके टाइप्स को मैं भी बताऊंगा। दूसरा में बांटा गया है बेस ऑफ मेथड, मेथड पर सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया है। फिर फील्ड के नेचर के आधार पर सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया है, यानी सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया है according to instrument, according to method, according to field of nature. So आगे मैं बताऊंगा बेस ऑफ इंस्ट्रूमेंट के टाइप्स।
आइए हाँ। देखिए मैं बताया पहला, देखिए सेकेंडरी सर्वे का बांटा गया, सेकेंडरी सर्वे को डिवाइड किया गया according to base of nature field, according to base of method, according to base of instrument. तो अब बताता है, बताता हूँ कि according to base of instrument के टाइप्स। पहला होते हैं chain survey, compass survey, theodolite survey, tachometry survey, plane table survey और फोटोग्राफी एरिया फोटोग्राफिकल सर्वे या aerial survey. So dear student, according to base of instrument, instrument पे अगर हम सर्वे को डिवाइड करें तो पहला आता है chain survey, compass survey, theodolite survey, tachometry survey, plane table survey या फोटोग्राफिकल सर्वे या aerial survey. So dear student, आगे मैं डिस्कस करता हूँ चैन सर्वे क्या है। देखिए चैन सर्वे क्या है, मान लीजिए आप एक सर्वेयर हैं, आप फील्ड में सर्वे करने गया, आपको स्मॉल एरिया का सर्वे करना है और लीनियर मेजरमेंट करना है और हॉरिजॉन्टल लीनियर मेजरमेंट करना है, हॉरिजॉन्टल, तो आप कैसे मेजरमेंट करेंगे? तो उसके ही लिए हम चैन का यूज करेंगे, यानी स्मॉल एरिया होगा, लीनियर मेजरमेंट करना, तो हम चैन सर्वे का यूज करेंगे। तो इसका डिफिनेशन करता है कि this types of surveying which only linear measurement, यानी ये जो चैन सर्वे है जिससे हम ओनली फॉर लीनियर मेजरमेंट करेंगे, लीनियर मेजरमेंट करेंगे फील्ड में, ठीक है। और ये जो चैन सर्वे वह किसके प्रिंसिपल पर काम करता है बताइए आप लोग। तो जो चैन सर्वे है वह प्रिंसिपल है ट्रिग्नोलेशन, यानी यह प्रिंसिपल ऑफ ट्रिग्नोलेशन के आधार पर बेस है, यानी जो चैन सर्वे है वह किस पर वर्क करता है तो ट्रिग्नोलेशन में। अगला मैं बताऊंगा डियर स्टूडेंट कंपास सर्वे क्या है। मान लीजिए, देखिए, हाँ, मान लीजिए आप एक सर्वेयर हैं, फील्ड में गए सर्वे करने, ठीक है, आपको सर्वे करना है नॉर्थ से साउथ की ओर या साउथ से ईस्ट की ओर या वेस्ट से साउथ की ओर, यानी आप लोगों को डायरेक्शन मेजरमेंट करना है। तो डायरेक्शन मेजरमेंट करने के लिए जिस इक्विपमेंट, जिस औजार की आवश्यकता होगा वह कंपास सर्वे के नाम से जाना जाता है। तो बोलता है definition, it is the types of surveying in which the direction of survey line is measured, यानी आपको डायरेक्शन ऑफ लीनियर मेजरमेंट यदि कर रहे हैं उसमें डायरेक्शन मेजरमेंट करना होगा तो हम कंपास का यूज करेंगे, कंपास की मदद से यूज करेंगे, और जो लीनियर मेजरमेंट करेंगे वह चैन के मदद से या टेप के मदद से करेंगे, कंपास सर्वे हो जाएगा। देखिए कंपास सर्वे में जो डायरेक्शन मेजरमेंट करना रहता है उसका हेल्प, उस देखिए जो कंपास सर्वे में जो आपका डायरेक्शन मेजरमेंट करना रहता है वह हम कंपास की सहायता से करते हैं, और जो लीनियर मेजरमेंट करना रहता है उसमें चैन या टेप लेते हैं। सो मैं अगला डेफिनेशन आप लोगों का, आई होप आप लोगों को कंपास सर्वे, चैन सर्वे समझ में आ गया होगा। अगला मैं <clears throat> बताता हूँ थियोडोलाइट सर्वे। देखिए थियोडोलाइट सर्वे क्या है। मान लीजिए आप लोग के हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजरमेंट करना है, आप लोगों को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजरमेंट करना है, ठीक है, यानी सॉरी एंगल को। देखिए थियोडोलाइट सर्वे में हम देखिए ऑब्जेक्टिव पर्पस से भी आता है कि विच इज द मेजरमेंट, यानी this which instrument use the measurement of horizontal and vertical angle. Horizontal और वर्टिकल एंगल किससे मेजरमेंट करते हैं, तो वह होता है थियोडोलाइट सर्वे। यानी थियोडोलाइट सर्वे में हम हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल एंगल को मेजरमेंट करते हैं। देखिए थियोडोलाइट एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से हम हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल एंगल को मेजरमेंट करते हैं। तो बोलता है डेफिनेशन थियोडोलाइट सर्वे को, this types of survey in which the measurement accurate, यानी ये एकदम एक्यूरेट यानी सही सही मेजरमेंट करता है हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल को। मान लीजिए आप लोग एक सर्वेयर हैं, फील्ड में सर्वे करने गया है, आप लोग को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल मेजरमेंट करना है, तो आप लोग इसी इंस्ट्रूमेंट की सहायता से हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल एंगल को मेजरमेंट करेंगे, वह इंस्ट्रूमेंट होगा थियोडोलाइट। जब थियोडोलाइट, इसी को हम थियोडोलाइट सर्वे के नाम से भी जानते हैं। अगला डेफिनेशन, अगला टेकोमेट्री सर्वे। देखिए यह टेकोमेट्री सर्वे क्या है। मान लीजिए आप लोग एक सर्वेयर हैं, फील्ड में सर्वे करने गए हैं, आप लोगों को हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजरमेंट करना है। हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजरमेंट करना है, तब जिस इंस्ट्रूमेंट, जिस इक्विपमेंट का आपका यूज होगा वह होगा टेकोमेट्री, वह होगा टेकोमेट्री। तो बोलता है टेकोमेट्री सर्वेइंग के this types of surveying in which the horizontal and vertical distance of point are obtained angular observation. बोल रहा है कि यह जो टेकोमेट्री सर्वेइंग है, ये बोलता है कि this types of surveying in which the vertical and horizontal distance measurement, किसकी मदद से, टेकोमेट्री, टेकोमीटर के मदद से, यानी टेकोमीटर के मदद से हम हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डिस्टेंस को मेजरमेंट करेंगे, वो भी एंगुलर ऑब्जर्वेशन की सहायता से। एंगुलर ऑब्जर्वेशन करने का मतलब एंगुलर हो, ठीक है, उसी को टेकोमेट्री सर्वेइंग कहेंगे। यानी ऑब्जेक्टिव पर्पज से भी आ सकता है कि the distance measurement horizontal and vertical is known as, तो टेकोमेट्री सर्वेइंग।
और वही थियोडोलाइट सर्वेइंग में एंगल को मेजरमेंट किया जाता है और टेकोमीटर सर्वेइंग में डिस्टेंस को मेजर किया जाता है। सो अगेन डिफिनेशन है, अगेन डिफिनेशन मैं अगला लेक्चर में आप लोगों को बनाऊंगा। सो डियर स्टूडेंट, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें, आप लोग स्टडी करें। इस चैनल पे आप लोगों को free of cost study provide किया जाएगा। फिलहाल अभी दो सब्जेक्ट स्टार्ट कर दिया गया है, मैथ और सर्वे। मैथ का तो ना नौ दस, नौ या दस लेक्चर कंप्लीट हो गया है, सर्वे का यह सेकेंड लेक्चर है। सो डियर स्टूडेंट, आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इसे लाइक शेयर और कमेंट करें और ऑल सब्सक्राइब करें, ताकि आप लोग का ज़्यादा कमेंट होगा तो मैं ये भी और सब्जेक्ट जो बचा है, जैसे आप लोगों के हो गया बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन, कंक्रीट और एक सब्जेक्ट है उस, उसको भी मैं स्टार्ट कर दूंगा। यानी आप लोगों को पांचों सब्जेक्ट, यानी देखिए मैं मैथ और सर्वे स्टार्ट कर चुका हूं, बचा आप लोगों को तीन सब्जेक्ट, वह है बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन और एक हो गया कंक्रीट और एक हो गया इंजीनियरिंग ड्राइंग। मैं उसको भी स्टार्ट कर दूंगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। बस आप लोगों को परफॉर्मेंस देखने पर। थैंक्स।